तो सबसे पहले हम देखेंगे कि एक शॉर्ट नोट आप रिवीजन के लिए कैसे तैयार कर सकते हैं, क्योंकि जो भी टेक्स्ट हमारे ugcnet yoga के सिलेबस में दी गई है वो काफ़ी वास्ट है। तो जब हमको रिवीजन करना होता है तो हम उस पूरे नोट्स को पढ़ने के बजाय हम ऐसे शीट्स बना सकते हैं जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। तो ये शीट्स में जो है पूरे, ये पूरी gherand Samhita की शीट है, तो बिल्कुल शॉर्ट में सारे आसन, प्राणायाम, shatkriya, प्रत्याहार, प्राणायाम और ध्याना, ध्यान समाधि के बारे में बिल्कुल शॉर्ट क्रिस्प नोट है, जिसमें आप जो है रिवीजन कर सकते हो कि अच्छा इस पर्टिकुलर चीज़ में क्या चीज़ थी। जैसे महाबंध आपको दिख रहा है तो महाबंध में इसमें कैसा बताया गया है, क्या इसका प्रोसीजर है, आप खुद में जो है इस सारी चीज़ों को रिकॉल कर सकते हो और अपना कंसेप्ट जो है वो और स्ट्रॉन्ग कर सकते हो। रिविजन शॉर्ट टाइम में अच्छा रिविजन कर सकते हो। जैसा कि आप देख पा रहे हैं इसमें ये पूरी शीट है जिसमें एक एक टॉपिक जो है वो लिस्ट के हिसाब से लगा हुआ है। तो जैसा कि आपने देखा एक शॉर्ट नोट और रिवीजन पेज जैसा आप बना सकते हैं जिसमें सारे फ्लो चार्ट्स होंगे चीज़ों के और बिल्कुल शॉर्ट में आप चीज़ों को रिवीजन फॉर्म में उसको क्रिस्प नोट में फॉर्म कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं आज का जो फर्स्ट पार्ट होगा gherand Samhita का, इसमें हम ज़्यादा नहीं सिर्फ shatkriya के बारे में डिस्कस करेंगे और इनिशियल चीज़ें जो इंट्रोडक्शन के लिए इंपॉर्टेंट है वो डिस्कस करेंगे। तो जैसे कि आप सब जानते हैं ये जो gherand Samhita है ये hathayoga की टेक्स्ट है और ये एक स्मृति ग्रंथ है, यानी कि इसको स्मृति द्वारा लिखा गया है, याद करके लिखा गया है। इसका कोई ऑफिशियल जो है टेक्स्ट में इसको फॉर्म में नहीं दिया गया था, बाद में इसे स्मृति यानी कि मेमोरी के फॉर्म में उसको फिर बाद में लिखा गया डिफरेंट ऑथर्स के द्वारा। तो इसके जो ऐसे ऑथर माने जाएंगे या जिन-, जिन्होंने gherand Samhita का व्याख्या किया है वो है महर्षि घेरंड, और ये सेवनटीन सेंचुरी की टेक्स्ट है जो संस्कृत भाषा में लिखी गई है। Gherand Samhita को सप्तांग योग एवं घटस्थ योग नाम से भी जाना जाता है। सप्तांग योग इसलिए क्योंकि इसमें सेवन लिम्स ऑफ योगा जो है वो बताए गए हैं, और घटस्थ योग इसलिए क्योंकि यहाँ पे जो है शरीर की तुलना एक घट से की गई है, जो घड़ा होता है मट्टी का उससे शरीर की तुलना की गई है। और यह घेरंड ऋषि बताते हैं राजा चंड कपाली को समझाते समय कि अगर हम hathayoga से और षटकर्मों से पूरे प्रोसेस से नहीं योग को फॉलो करेंगे तो क्या होगा, जैसे कच्चा घड़ा पानी डालते ही क्या होगा, टूट जाएगा या गल जाएगा, उसी तरह हमारा शरीर भी जो है वो गल जाएगा, यानी हम योग को साध नहीं पाएंगे।
तो यहाँ पे जो घट का आयरनी दी गई है उसकी वजह से इसको घटस्थ योग नाम से भी जाना जाता है। इसमें टोटल सेवन चैप्टर्स हैं। तो वो चैप्टर्स कौन कौन से हैं? shatkriya, आसन, मुद्रा एवं बंध, प्रत्याहार, प्राणायाम, ध्यान और समाधि। यह इसके सात चैप्टर्स है जिनको सात उपदेश के नाम से यहाँ पे बताया गया है। और gherand Samhita जो है वो राजा चंड कपाली और महर्षि घेरंड के बीच का संवाद है। इसके अलावा अब सात जो लिम्ब बताए गए, जो सप्तांग योग इसमें बताया गया है, उसका अपना अचीवमेंट है या उससे आप क्या प्राप्त कर सकते हैं, उसे क्या अचीव कर सकते हैं, ये बताया गया है। तो षटकर्म से शोधन, तो इसके लिए जो है वो श्लोक भी दिया गया है, शोधनम दृढ़ता चैव स्थैर्य धैर्यश्च लाघवम प्रत्यक्ष निर्लिप्तश्च घटस्थ सप्त साधनम। यानी कि चैप्टर वन के वर्स नाइन यानी कि श्लोक नौ में ये वर्णन दिया गया है कि षटकर्म से शोधन या प्यूरिफिकेशन कर सकते हैं आप, अपनी बॉडी को प्यूरिफाई कर सकते हैं। और ये सीक्वेंस वाइज हमें याद रखने की ज़रूरत है क्योंकि इसका सीक्वेंस जो है वो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में पूछा गया था, जो हम आगे डिस्कस करेंगे। इसके अलावा आसन जो है वह दृढ़ता या स्ट्रेंथनिंग के लिए हम क्या करते हैं, या आसन करने से दृढ़ता आती है, मुद्रा से स्थिरता या स्टेडीनेस आती है, प्रत्याहार से धैर्यता या कामनेस, प्राणायाम से लाघवम यानी कि बॉडी जो है वो लाइट हो जाती है, ध्यान करने से प्रत्यक्ष जो है वह होता है, किसका प्रत्यक्ष? आत्मस्वरूप का प्रत्यक्ष। और समाधि से निर्लिप्तता आती है, यानी कि वह जो आत्मा है वह अपने ओरिजिनल स्वरूप में आ जाती है, क्योंकि वह आत्मा कैसा है? असंग है, वो किसी के साथ भी लिप्त नहीं होती। वो तो हम हैं जो चित्त की वृत्तियों की वजह से उसको लिप्त मानते हैं या उसको लिप्त बना देते हैं, ठीक है। तो समाधि से वो निर्लिप्तता को प्राप्त कर जाती है, ऐसा महर्षि घेरंड ने बताया है। उसके बाद जो षटकर्म है, तो छह षटकर्म, षट और कर्म यानी कि छह कर्म जो है वो बताए गए हैं शुद्धि के लिए, प्यूरिफिकेशन ऑफ बॉडी के लिए या शोधन के लिए। तो छह षटकर्म कौन कौन से हैं? तो षट षटकर्म है धौति वस्तितया नेति लौलकी त्राटकम तथा कपाल भातिश्चैतानि षटकर्माणि समाचरे। तो चैप्टर वन के वर्स थर्टीन, वर्स ट्वेल्व यानी कि श्लोक बारह में छह कर्मों के बारे में बताए गए हैं षटकर्म, जो कि हैं धौती, बस्ती, नेति, लौलिकी यानी कि नौली, त्राटक और कपालभाति। तो जैसे कि ये शॉर्ट नोट का आपको क्रिप्स वीडियो के स्टार्टिंग में दिखाया गया था, ये उसी शॉर्ट नोट के हिसाब से यहाँ पे टेबल बना हुआ था। इससे आप कैसे रिविजन कर सकते हो, कैसे चीज़ों को समझ सकते हो बिल्कुल शॉर्ट बना के, ये इसका टेक्निक आप यहाँ समझ सकते हैं। तो सबसे पहला है हमारा धौती। तो धौती जो है वो चार प्रकार की बताई गई है, अंतर्धौती, दंड धौती, दंत धौती, हृद धौती और मूल शोधन। तो अंतर्धौती जो यानी कि अंतर का क्या मतलब होता है? इंटरनल, अंदर। तो अंतर्धौती के चार प्रकार यहाँ बताए गए हैं। वातसार, वातसार में एयर लिखा हुआ है या विंड प्यूरिफिकेशन भी आप इसे कह सकते हो। तो इसमें क्या करना है कि काक चंचू क्रो लाइक बीक बना के एयर को इनहेल करना है और लोअर पैसेज से उसको एक्सहेल करना है। लोअर पैसेज से एक्सहेल कैसे करना है? आपके रेक्टल एरिया से या एनल एरिया से वो जो है वो लोअर पैसेज से विंड को एक्सहेल कराना है, यानी कि एलिमिनेट कराना है। तो ये वातसार हो गया। तो एयर से आपको याद रहेगा कि क्या करना है, मुंह से एयर लेना है और लोअर पैसेज से पास आउट कराना है। फिर वारीसार, वारीसार यानी से वाटर याद रखना। वारी का मतलब होता है जो वाटर है उसका पर्यायवाची ही होता है वारी। एक अगर आपको हिंदी में पर्यायवाची शब्द याद होंगे तो, तो वारीसार एक तरह से लघु शंख प्रक्षालन से मिलता जुलता प्रक्रिया यहाँ पे है। तो वारीसार में क्या करना है, पानी जो है वो मुंह से लेना है और रेक्टम से निकालना है, यानी कि लोअर पैसेज से पास आउट या एलिमिनेट कराना है। फिर आता है हमारा अग्निसार, जिसको वहिनी सार नाम से भी यहाँ पे बताया गया है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं दो पॉइंट लिखे हुए हैं, फायर और हंड्रेड, यानी कि यहाँ पे नेवल not को जो है वो स्पाइन से बार बार टच कराना है, ठीक है, वही नहीं मतलब उसका मूवमेंट कराना है। और ये कितने टाइम्स करना है, हंड्रेड टाइम्स इसके रिपीटेशंस करने हैं, इसलिए यहाँ पे हंड्रेड लिखा हुआ है। फिर आता है लास्ट अंतर्धौती जो ही है बहिष्कृता। बहिष्कृता का मतलब है बाहर निकालना, ठीक है। तो ये काक चंचू क्रो लाइक बीक बना के फिर से आपको क्या करना है, एयर को लेना है। फिर एक से डेढ़ घंटे के बाद नेवल डीप वाटर में जाके आपकी संकित नाड़ी जो है, शक्ति नाड़ी जो है, यानी कि लार्ज इंटेस्टाइन जो है उसको निकाल के एक्सपर्ल्ड करके उसे वॉश करके फिर से अंदर कर लेना है, जो कि प्रैक्टिकली नियर इम्पॉसिबल है, बट यहाँ पे ये प्रोसीजर जो है घेरंड ऋषि ने चंड कपाली को बहिष्कृता के लिए बताया गया है। फिर आपका आता है दंत धौती। तो दंत धौती, दंत का क्या मतलब है, दांत या मुंह से रिलेटेड, तो मुंह। तो आपको याद रखना ये एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन था कि दंत धौती कितने प्रकार की होती है, तो पांच प्रकार की होती है दंत धौती, क्योंकि कर्ण रंध्र में हम दोनों कान को एक एक काउंट देते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले दंत मूल, तो दंत मूल के लिए क्या बताया है कि जो तीथ है उसको खादिर या केचू के पाउडर से साफ करना है, जिससे कि आपका तीथ जो है वो प्रिजर्व रहेगा। ये भी एक बार प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में आया कि दंत मूल के लिए कौन से हर्ब को यूज़ करने के लिए घेरंड ऋषि ने बताया है, तो केचू और खादिर आपको ये नाम याद रखने हैं। फिर है जिह्वा मूल। तो जिह्वा मूल के लिए क्या बताया कि टंग को एलोंगेट करने के लिए, क्योंकि खेचरी सिद्धि के लिए टंग आपकी जो है वो इंटरनेशनल पैसेज में जानी चाहिए, तो उसके लिए यहाँ पे बताया है कि तीन फिंगर से जो है टंग को रब करना है बटर के साथ और मिल्क के साथ, और उसको होल्ड करना है कोई आयरन के इंस्ट्रूमेंट से और पुल करना है रोज राइजिंग और सेटिंग सन के सामने, या सुबह और शाम जब सूरज ढलता और उगता है उसके सामने। ऐसा करने से क्या होगा, सारे जो बीमारियां हैं वो दूर हो जाएंगी और बुढ़ापा नहीं आएगा या वृद्ध अवस्था नहीं आएगी।
फिर आता है हमारा कर्णरंध्र। तो कर्णरंध्र को ही दो गिना गया है क्योंकि राइट ईयर लेफ्ट ईयर को ऐसे दो काउंट यहाँ पे दिया गया है। इसके अलावा कर्णरंध्र के लिए ये इंस्ट्रक्शन दिया गया है कि आपको इंडेक्स और रिंग फिंगर से अपने दोनों कानों को साफ करना है ताकि उससे मिस्टिकल साउंड यानी कि नाद सुनाई दे सके आपको। फिर है हमारा दंत, दंत धौती के अंदर ही कपाल रंध्र आता है यानी कि साइनस क्लींजिंग जिसे हम कहते हैं। तो कपाल रंध्र के लिए कहा गया कि राइट थंब से जो डिप्रेशन है आपके फोरहेड और नोज के बीच में, नोज ब्रिज और फोरहेड के बीच में, वहाँ पे प्रेस करना है, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि आपके जो भी बलगम यानी कि कफ रिलेटेड डिसऑर्डर्स होंगे वो कम हो जाएंगे, वेसल्स प्यूरिफाई होंगी। और इसको रोज़ सुबह उठने के बाद, खाने के बाद और शाम को इवनिंग में संध्या समय तीन बार ऐसा करने के लिए इंस्ट्रक्शंस यहाँ पे दिए गए हैं। उसके बाद आता है हमारा हृदय धौती। तो हृदय का मतलब होता है हार्ट या चेस्ट रीजन। तो हृदय धौती में तीन चीज़ें आती हैं, दंड धौती, वमन धौती और वस्त्र धौती। दंड यानी कि स्ट्रक, स्टिक को हम बोलते हैं दंड, वमन यानी कि वोमिट करना और वस्त्र यानी कि क्लोथ या <clears throat> कपड़ा। तो दंड धौती में क्या बताया गया है, दंड धौती में तीन चीज़ों की जो स्टेम है या स्टॉक है वो यूज़ कर सकते हैं। पहला प्लांटेन यानी कि केले का जो तना होता है वो, या फिर हरिद्रा स्टॉक, या फिर केन, शुगर केन का जो स्टॉक होता है नरम जो कच्चा होता है वो यूज़ कर सकते हैं। और उसको क्या करना है, अपने खाने की नली में डालना है यानी इसोफेगस में डाल के उससे क्लींजिंग करनी है। दंड धौती के क्या बेनिफिट बताए गए हैं कि दंड धौती से पित्त और कफ जो है सारा निकल जाता है, उसके कोई भी डिसऑर्डर नहीं होते और हार्ट डिसीज से ये प्रिवेंट करता है। इसके अलावा हृदय धौती किसी भी हाइपरटेंसिव या कार्डियोवैस्कुलर डिसीज़ के पेशेंट्स को नहीं करनी चाहिए, ये कॉन्ट्राइंडिकेशन भी आपको याद रखना है थेरेपेटिक योगा के पॉइंट ऑफ व्यू से। उसके बाद आता है हमारा वमन। तो वमन को यहाँ पे व्याघ्र क्रिया के अकॉर्डिंग भी समझाया गया है। तो इसमें क्या बोला गया है कि drink water up to throat, तो बिल्कुल गले भर तक का पानी पी लेना है। उसके बाद अपनी तीन उंगली इंडेक्स फिंगर, मिडिल फिंगर और रिंग फिंगर से अपने गले में गैग रिफ्लेक्स इनिशिएट करा के वोमिट करना है। और वमन का क्या फ़ायदा है, कफ और पित्त के डिसऑर्डर्स से ये प्रिवेंट करता है या उसको ख़त्म करता है। फिर तीसरा हृदय धौती में आता है हमारा वस्त्र धौती। तो वस्त्र धौती के लिए क्या बताया गया, सबसे पहले कपड़े का मेजरमेंट, और ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में भी आया हुआ है कि वस्त्र धौती के जो कपड़ा है उसका मेजरमेंट क्या होना चाहिए। तो चार अंगुल सॉरी तीन अंगुल वाइड या फोर फिंगर वाइड होना चाहिए और तीन से चार मीटर लॉन्ग होना चाहिए। और उसको फिर क्या करना है, घी या किसी में भिगा करके, घी का यहाँ प्रोसीजर एज सच नहीं बताया गया, बट जनरली हम उसे घृत में भिगा कर ही करते हैं और उसे धीरे धीरे स्वैलो करना है। और इसके इंडिकेशंस क्या बताए गए हैं, फीवर, स्प्लीनोमेगैली यानी स्प्लीन या स्प्रीहा का सूज जाना, लेप्रोसी, स्किन डिसीज, बाइल <clears throat> या कफ के डिसऑर्डर्स। और इससे क्या होता है, स्ट्रेंथ बढ़ती है और चेयरफुलनेस बढ़ता है मनुष्य या योगी के अंदर। तो ये वस्त्र धौती के बारे में यहाँ बताया गया। फिर आता है हमारा आखिरी धौती जो है मूल शोधन। तो मूल शोधन और हठ रत्नावली में जो चक्री क्रिया है वो सिमिलर है, ये आपको याद रखना है, क्योंकि चक्री क्रिया और मूल शोधन सिर्फ दो ही जगह इस प्रोसीजर का वर्णन दिया हुआ है। उसके अलावा और भी किसी hathayoga में इस तरह के प्रोसीजर का वर्णन नहीं दिया हुआ है। तो मूल शोधन में क्या करना है, मिडिल फिंगर या फिर हरिद्रा के रूट को लेके या जो हल्दी की गांठ होती है उसे लेकर के एनल रीजन में उसको क्लीनिंग या फिर बोलना चाहिए स्टिमुलेट करने के लिए यूज़ करना है, जिससे कि क्या होगा, अपान का फ्लो बढ़ जाएगा, कॉन्स्टिपेशन या अपच जो होगी वो ख़त्म हो जाएगी और जो बॉडी है वो बिल्कुल चमकदार और शुद्ध हो जाएगी, ऐसा इसके लिए बताया गया है। उसके बाद आता है हमारा दूसरा षटकर्म जो कि है बस्ती। तो बस्ती जो है जल और स्थल दो बस्ती बताया गया है, या जल यानी कि वाटर और शुष्क या स्थल बस्ती या ड्राई बस्ती भी इसे कहा गया है। तो जल बस्ती के लिए क्या बताया गया है कि जल में होगी, जल बस्ती से आप ऐसे याद रखिए कि जो जल में हो, और शुष्क बस्ती या ड्राई तो लैंड में होगी सिंपली। तो जल बस्ती जो है वो नेवल डीप वाटर में यानी कि नाभि तक के पानी में, साफ पानी में खड़े होके और अपने एनल स्पिंक्टर को कॉन्ट्रैक्ट और डायलेट करना है। और ये किसके लिए फ़ायदेमंद है, जिनको यूरिनरी डिसऑर्डर्स है, डायबिटीज़ है, जिसकी जिसको वायु रिलेटेड कोई भी डिसऑर्डर है, उसके लिए ये काफ़ी फ़ायदेमंद बताया गया है। और ये बॉडी को जो है कामदेव की तरह बना देता है जल बस्ती, ऐसा घिरण जी जो है वो बताते हैं। और पानी में जो आसन है, ये आसन दो इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखने हैं यहाँ पे जल और स्थल बस्ती के लिए। तो जल बस्ती में हम उत्कट आसन में खड़े होकर जो है वो जल बस्ती की जाती है, और शुष्क या स्थल बस्ती जो है वो पश्चिम उत्तानासन में ज़मीन पर की जाती है। तो इसके लिए बताया जाता है कि इंटेस्टाइन को क्लीन करती है और इसमें भी एनल स्पिंक्टर को कॉन्ट्रैक्ट और डायलेट करना होता है, जैसे कि अश्विनी मुद्रा में हम करते हैं उस तरीके से। और इसका फ़ायदा क्या है, ये कॉन्स्टिपेशन नहीं होने देता, गैस नहीं बनने देता, गैस्ट्रिक डिसऑर्डर या गैस्ट्रिक फायर जो है उसको इंक्रीज करता है।
उसके अलावा फिर आती है हमारी नेति। तो नेति के लिए हमारे gherand Samhita में सिर्फ सूत्र नेति का वर्णन यहाँ पे दिया गया है। तो सूत्र नेति के सबसे पहले जो है वो लेंथ कितनी बताई गई है, हाफ क्यूबिट बताई गई है, और वो थिन होना चाहिए। और पहले जो नेति की क्रिया बताई जाती थी वो धागे या सूत्र से बताई जाती थी, इसलिए उसका नाम पड़ा सूत्र नेति। तो वो थिन हाफ क्यूबिट का होना चाहिए, जो कि आप एक नोस्ट्रिल में डालेंगे और मुंह से उसे निकाल करके इसे क्लींजिंग करेंगे नेज़ल और माउथ पैसेज की। और नेति क्यों करनी चाहिए, तो नेति खेचरी सिद्धि के लिए बताई गई है। उसके अलावा कफ के डिसऑर्डर्स को ख़त्म करने के लिए और क्लियर साइड यानी कि आंखों की रोशनी अच्छी रखने के लिए सूत्र नेति का यहाँ पे gherand Samhita में वर्णन किया गया है। उसके बाद आता है हमारा नौली, जिसे हम नौली कहते हैं, उसे घेरंड ऋषि ने लौलिकी बताया है। तो <clears throat> यहाँ पे चार प्रकार की नौली जो है वो बताई गई है, वाम, दक्षिण, मध्यम और भ्रमण। ये चार नौली जो है इसका यहाँ पे वर्णन दिया गया है। तो इसमें क्या कहा गया कि स्टमक और इंटेस्टाइन को एक तरफ से दूसरी तरफ जो है वो मूव कराना है, वाम, दक्षिण, तो ऐसे जो डायरेक्शन है, मध्यम यानी कि सेंट्रल और भ्रमण यानी कि पूरा गोल, एक साथ तीनों दिशाओं में करेंगे, जो सेंट्रल गोल होगा तब वो भ्रमण हो जाएगी। इसके अलावा इसका बेनिफिट क्या बताया है कि बॉडी की फायर बढ़ाता है, जैसे इसका नाम ही है नौली। नौली हम जो है अग्निसार से भी कभी-कभी हम रिलेट करते हैं, बट यहाँ पे एज सच उसे नहीं करना है। हम प्रैक्टिसेस में कई बार होता है कि हम नौली को अग्निसार से करते हैं रिलेट, कि दोनों ही फायर बढ़ाने का काम करती है। उसके बाद ये सारे डिसीजेस को ख़त्म करती है और नौली से आपका मणिपुर चक्र जो है वो स्टिमुलेट होता है, ये आपको याद रखना है। और हर्निया या फिर हेमरॉइड्स के पेशेंट्स को जिनकी रिसेंट एब्डोमिनल सर्जरी हुई है उनको नौली हम कभी सजेस्ट नहीं करते हैं। इसके बाद आता है हमारा त्राटक या आई गेजिंग। तो इसमें तीन तरह के त्राटक बताए गए हैं, बाहिर, अंतर और अधो त्राटक। तो बाहिर जो बाहर की तरफ हम देख के करते हैं, जैसे कि किसी कैंडल या किसी चिन्ह पे हम जब ध्यान लगाते हैं, गेजिंग करते हैं बिना पलक झपकाए, तो वो त्राटक होता है बाहिर त्राटक। फिर है अंतर त्राटक। तो अंतर त्राटक में हम क्या करते हैं, आंखें बंद करके अंदर किसी पर्टिकुलर सेंटर पे, जैसे हम आईब्रो सेंटर पे ध्यान लगा के वहाँ लाइट का रिफ्लेक्शन जो है वो ध्यान करते हैं, उसमें त्राटक करते हैं। और फिर आता है अधोत्राटक। तो अधोत्राटक जो है उसका प्रोसीजर सिमिलर है आपकी शांभवी मुद्रा से, जिसमें आधी आँख खुली होती है और नाक जो है नोज टिप उस पर आपका पूरा गेज होता है, यानी कि आपका कंसंट्रेशन होता है, उस आंखों का पूरा जो कंसंट्रेशन होगा वो नोज टिप पे होगा, ऐसा अधोत्राटक होता है।
इसके अलावा त्राटक क्या इंडिकेशंस है त्राटक के? तो शांभवी सिद्धि के लिए, फिर आई डिसीजेस को ख़त्म करने के लिए और अष्ट सिद्धि और आत्म साक्षात्कार के लिए भी त्राटक को बहुत इम्पोर्टेंट जो धौती क्रिया है वो मानी गई है। उसके बाद आता है कपाल भाती, जिसको घिरण ऋषि ने भाल भाती के नाम से बताया गया है। और यहाँ पे कपाल भाती में कहीं भी फोर्स का जो प्रोसीजर जो हम आज करते हैं कपाल भाती, फोर्स के साथ इनहेलेशन, फोर्स के साथ एक्सहेलेशन, वो कहीं भी घिरण ऋषि ने नहीं बताया है। तीन तरह की जो भाल भाती या कपाल भाती जो घिरण ऋषि ने बताई है वो कौन कौन सी है? वामक्रम, व्युत्क्रम और शीतक्रम। तो वामक्रम का क्या मतलब है? जैसे कि नाड़ी शोधन का प्रोसीजर होता है, एक नाक से सांस लेनी है, दूसरे से छोड़नी है, बट यहाँ पे आपको याद रखना है यहाँ पे लेफ्ट नोस्ट्रिल से सांस लेनी है और राइट से छोड़नी है, ये यहाँ पे वाम क्रम में बताया गया है। फिर व्युत्क्रम, तो व्युत्क्रम में क्या बोला गया कि पानी लेना है दोनों नोस्ट्रिल से और मुंह से निकालना है पानी, जैसे हम नेति करते हैं उसी तरीके का यहाँ पे इलस्ट्रेशन यहाँ पे बताया गया है। और दोनों नाक से पानी लेके दोनों दोनों नाक से या नोस्ट्रिल से पानी लेके मुंह से निकालना व्युत्क्रम बताया गया है। फिर शीत कर्म क्या है? इसी का उल्टा कि मुंह से पानी लेके नाक से निकालना, और इससे जो है शरीर जो है कामदेव की तरह हो जाता है, कफ डिसऑर्डर्स नहीं होते, बुढ़ापा या वृद्धावस्था नहीं आती, हेल्दी रहती है बॉडी और बिल्कुल इलास्टिक हो जाती है बॉडी। ऐसा इस gherand Samhita में षटकर्म का वर्णन किया गया है। उसके अलावा अगर आपको hathayoga प्रदीपिका से कंपैरिजन में याद रखना है तो क्या क्या चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। सबसे पहला है आपका सीक्वेंस। तो सीक्वेंस जो है यहाँ पे, तो gherand Samhita में कैसा है? धौती, बस्ती, नेति, लौलकी या नौली, त्राटक और कपाल भारती। तो आपका जो नौली है यहाँ पे घिरण hathayoga प्रदीपिका में जो है त्राटक बताया गया, त्राटक के बाद नौली बताई गई है घिरण hathayoga प्रदीपिका में। उसके अलावा चैप्टर के सीक्वेंस भी जो है वो चार हैं। hathayoga प्रदीपिका में यहाँ पे आपके कितने चैप्टर्स हैं? सात चैप्टर्स हैं। षटकर्म, आसन, मुद्रा, प्रत्याहार, प्राणायाम, ध्यान और समाधि। वही आपका hathayoga प्रदीपिका में चार चैप्टर हैं, उसको चतुरंग योग भी कहते हैं। और उसमें कौन कौन से आसन चैप्टर्स हैं? आसन, प्राणायाम और षटकर्म, मुद्रा और समाधि। प्राणायाम और षटकर्म को एक में रखा गया है, तो आसन, प्राणायाम और षटकर्म, मुद्रा और समाधि, ये चार चैप्टर आपके hathayoga प्रदीपिका में बताए गए हैं। उसके बाद आपके धौती में जो है वहाँ पे वस्त्र धौती का जो वर्णन है वो थोड़ा सा अलग है, उसको राउंड मोशन में घुमाने की और इस तरह की बात की गई है, और पाँच क्यूबिट लॉन्ग जो है वो यूज़ करना है।
कपड़ा, उसके अलावा उसे गर्म पानी में भिगा के फिर जो है वस्त्र धौती करने का वहाँ पे वर्णन दिया गया है hathayoga प्रदीपिका में। और shatkriya जो है hathayoga प्रदीपिका में, ये एक बार प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आया था कि shatkriya जो है किसके लिए इंडिकेटेड है, तो hathayoga प्रदीपिका के अकॉर्डिंग जो लोग मोटे हैं, जिनको किसी प्रकार का वात पित्त दोष का कफ है, वात पित्त कफ का दोष है, वो लोग ही shatkriya perform करें, ऐसा hathayoga प्रदीपिका के स्टार्टिंग में ही ये shatkriya के सेक्शन में ही वर्णित है। इसके अलावा hathayoga प्रदीपिका में सिर्फ जल बस्ती का जो है वो वर्णन दिया गया है। उसके अलावा वहाँ पे जो हम आज कैथेटर लगा के यूज़ करते हैं, ठीक है, जैसे हम आज एनिमा करते हैं, वैसे पाइप का वर्णन या कैथेटर का वर्णन जो है वहाँ पे किया गया है कि आप हाफ डायमीटर का पाइप लेके जो छः इंच लंबा हो उसे इंट्रोड्यूस कराएँ हाफ एनस में, और फिर उसके बाद एनल स्फिंक्टर को कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स करें। ये वहाँ पे बताया गया है बस्ती के लिए, और जल बस्ती जो है वो भी बताई गई है। उसके अलावा बस्ती जो है इंद्रिय और मन को कंट्रोल करती है, ऐसा hathayoga प्रदीपिका में बताया गया है। फिर है नेति, तो नेति भी वहाँ पे सेम बताई गई है, ब्रेन को क्लीन करती है, कॉर्ड ऑफ थ्रेड हमको लेना है छः इंच लंबा जो हो, और उससे आंखें और सर्वाइकल और स्कैपुलर रीजन के जो डिसऑर्डर्स हैं वो भी नहीं होते हैं, ऐसा बताया गया। और gherand Samhita में जो है बाहिर त्राटक वो बताया गया है, ठीक है। इसके अलावा नौली जो है वो सिटिंग पोजीशन में बताई गई है घेरंड, hathayoga प्रदीपिका में। तो hope you guys like this video. Do like, share and subscribe our channel for more videos. Thanks for watching.